Modi good morning. इस वीडियो में हम बात करेंगे Samir Modi Global Plan में कैसे आप टाइटल्स को अचीव कर सकते हैं। I am sure आप जानते हैं कि आपकी इनकम काफी हद तक आपके टाइटल के ऊपर भी डिपेंड करेगी। सबसे पहले बात करते हैं कि कैसे शुरुआती टाइटल्स को अचीव करना है। तो जो स्टार्टिंग लेवल टाइटल्स हैं ये डिपेंड करेंगे आपके ग्रुप पीवी के ऊपर। ग्रुप पीवी आप ऑलरेडी जानते हैं कि आपका पर्सनल पीवी और आपकी टीम के हर एक मेंबर के पर्सनल पीवी का सम टोटल कहलाया जाता है जीपीवी। यदि आपका जीपीवी 60 से कम है तो आप कंसल्टेंट तो कहलाए जाते हैं, लेकिन आपको कोई परसेंटेज लेवल नहीं मिलता। जैसे ही आपका जीपीवी 60 या उससे ज्यादा हो जाता है, आप बन जाते हैं consultant at 5% level. So GPV range between 60 to less than 300, you would be consultant at 5% level. जैसे ही आप पहुंचेंगे 300 टू लेस देन 600 की रेंज में, आप बन जाएंगे 8%. 600 टू लेस देन 900 की रेंज में आप बन जाएंगे 10%. 900 टू लेस देन 1200 की रेंज में आप बन जाएंगे 11%. और जब आपका जीपीवी हो जाएगा 1200 या उससे ज्यादा तो आप बन जाएंगे Director. और Director याद रहे हमारे लीडरशिप टाइटल्स में सबसे पहला टाइटल है। जो भी आपने परसेंटेज अचीव करी 5, 8, 10 या 11, ये परसेंटेज यूज होगी आपके परफॉर्मेंस बोनस को कैलकुलेट करने के लिए, जिसके बारे में हम आगे डिटेल में बात करेंगे। आइए अब आगे बढ़ते हैं। यदि आपको ये टेबल समझ में आ चुका है 5, 8, 10, 11 एंड Director, जब आप 1200 या उससे ज्यादा जीपीवी करते हैं तो आगे आने वाले लीडरशिप टाइटल्स को समझना आपके लिए बहुत आसान हो जाएगा। लेकिन उससे पहले हम एक कॉन्सेप्ट को समझेंगे जिसे हम कहते हैं पीजीपीवी, यानी कि पर्सनल ग्रुप पॉइंट वॉल्यूम। तो ये पीजीपीवी क्या होता है? तो आपका पर्सनल पॉइंट वॉल्यूम पीपीवी और आपकी हर वो लेग जो इस महीने Director क्वालिफाइड नहीं है उनका जीपीवी, इस सम के सबके सम टोटल को हम कहते हैं पीजीपीवी। यानी कि आपका जो भी नेटवर्क है उसमें से Director लेग्स का वॉल्यूम काउंट नहीं होगा, बाकी सारा वॉल्यूम आपका पीपीवी मिला के बनेगा आपका पीजीपीवी। फॉर एग्जाम्पल, इस स्ट्रक्चर में हम देख रहे हैं कि यू के नीचे चार लेग्स हैं, ए बी सी डी। चारों लेग्स में 300 जीपीवी का बिजनेस है। यू ने खुद किया है 60 पीपीवी। नीचे क्योंकि कोई Director लेग है ही नहीं तो सारे का सारा वॉल्यूम ही पीजीपीवी कहलाया जाएगा।
एक और एग्जाम्पल देखते हैं। इस स्ट्रक्चर में अगेन यू की चार लेग्स हैं, A B C D. A B और सी Director नहीं है, लेकिन डी Director है, तो डी का 1200 वॉल्यूम यू के पीजीपीवी में काउंट नहीं होगा। पीजीपीवी कितना होगा? यू का 60 personal PV, 300 from A, 300 from B and 300 from C, ये बन गया 960। तो ये पीजीपीवी I am sure आप समझ चुके हैं। यदि आपको पीजीपीवी क्लैरिटी होगी है तो आगे आने वाले सारे लीडरशिप टाइटल्स को समझना बहुत आसान हो जाएगा। तो अगली वीडियो में हम बात करेंगे कि किस तरह से आप लीडरशिप टाइटल्स को अचीव कर सकते हैं। Thank you so much.